पॉट में सामुहिक विभा सम्मिलन का भब आयोजन किया गया है जिसमें मुख अतीती डॉक्टर संदीप सराओगी ने बरबधू को आशिरवाद दे कर उनके मगल जीवन की कामना की है शीदला माता मंदिर परिसर किला रोड मौट में आयोजित सामुहिक विभा सम्मिलन के आयोजक सैयोजक डॉक्टर अनिल तिबारी इबं आशितोस पुरुहित ने मुखती ती डॉक्टर संदीप सराओगी का मालेयर पढ़कर स्वागत और सम्मान किया तदो प्रांत आयोजित हुए सम्मिलन में 64 बर बधू पढ़ने सूत्र में बंधे जिसमें मुस्लिम समुदाई के साथ जोडों का निखा पढ़ा गया और संतावन जोडों ने हिंदू रिती रिबाज के साथ मंत्र उच्चारण के साथ साथ फेरे लिए मौट शेत्र में एक एतिहासिक कारिक्रम हिंदू मुस्लिम एक्ता के पिर्तीक सहमुखिक विभा सम्मिलन का आयोजिन किया गया जिसमें सेक्रों की तादाद में जन्द समुदाई इकत्रित रहा नजारा तो तब देखने को मिला जब इस भवे कारिक्रम में चिल चिलाती धूप में इंदूर देटा ने अपना पिरकोब दिखाते हुए कारिक्रम आयोजिन को बरवधू को आशिरवात की रूप में मौसम सुहना कर दिया और हलकी हलकी बारिश कर मौसम खुश हाल कर दि और सुन्दर्त देखने लाइक थी करक्रम की मुखातिती ने वर वधु को आशिर्वाद देते हुए कहा गया सायोजर्ण आज के दहेज लोवियों के लिए सवक है और सीखना भी चाहिए कि हर घर में बेटी जन्म लेती है और हर घर में एक बेटा जनम लेता है, लेकिन बेटा बेटी में भीद वाओ, क्यों? अगर किसी की बेटी आपकी घर में आती है, तो साक्षात आपकी बेटी की तरहा बहू लक्षमी बन कराती है एटेहासिक सामूहिक विभा समिलन में संघर्ष सेवा समीथी के सदस धर्मेंद्र खटी राजु सेन संदीप नाम देव आदी उपस्थ रहे परभी परिहार की रिपोर्ट